Hello everyone, good evening, this is Vikas here. I hope you are good. तो काफ़ी टाइम बाद हम लोग मिल रहे हैं और ये प्लान है 2025 का। सबसे पहले मैं आप लोग को खुशखबरी बता दूँ कि इस बारी अपने ही ग्रुप से, अपने फैमिली ग्रुप से 518 लोगों ने क्वालिफाई किया है prelims. उनका अलग से मैंने ग्रुप भी बना दिया। तो ये काफ़ी ठीक ठाक नंबर है, but next year don't worry, आप भी उस ग्रुप में रहोगे, सारी चीज़ें अच्छे से रहेंगी। टॉपर्स लोग उनको गाइड कर रहे हैं, इंक्लूडिंग रैंक 14 शौर्य अरोरा, ये सब पिछले साल थे हमारे ग्रुप से जुड़े हुए थे, 2023 में सेलेक्टेड ऑफिसर हैं, तो अपने लोग अपने ही लोगों को गाइड कर रहे हैं। तो आप भी आओगे, आप भी पार्टिसिपेट करोगे। तो 518 हाँ, अच्छा नंबर है, बहुत सारे अच्छे अच्छे मैसेजेस आए, तो मैंने सोचा आप लोगों को बता दिया जाए कि नेक्स्ट टाइम इसीलिए ये जो प्लान बनाया गया है, ये इसीलिए मैं सोच रहा हूँ ताकि नेक्स्ट टाइम आप उस ग्रुप का पार्ट रहो। जिसने नहीं ज्वाइन किया, विकास ठाकुर UPSC करके टेलीग्राम चैनल है, you can join. तो अभी क्या है, अ, क्योंकि रिज़ल्ट आया, बहुत सारे लोगों का नहीं हुआ है और जो मेंस है उनका तो ऑलरेडी चल ही रहा है, जिसका नहीं हुआ है, जिसका क्लियर नहीं हुआ है prelims, तो आप लोग क्या करते हो कि थोड़ा सा आप रिलैक्स मोड में चले जाते हो, फिर वही घूमना टहलना, मूवी देखना एंड ऑल। आप फिर आते हो, फिर अपीयर होते हो जब आपका प्री आता है, फिर तैयारी करते हो। तो इसी वजह से इशू होता है, इसीलिए लोग बार बार प्री फेल होते हैं, क्योंकि वो चीज़ें कंसिस्टेंट नहीं रखते, मतलब वो टाइम के हिसाब से चलते रहते हैं। तो अभी आप लोगों का क्या है कि ब्रेक टाइम जो है वो ओवर हो गया, क्योंकि आप जहाँ भी हो पढ़ाई कर रहे हो, आपका रूम का रेंट जा रहा है, आप पैसे दे रहे हो हर महीने, आप मतलब ऐसा तो है नहीं आपके पास टाइम है अभी, ऐसा भी नहीं कि कुछ और जगह पे बिज़ी हो। अगर कहीं और बिज़ी हो आप तो चलो ठीक है, वो एक्सेप्शन फैक्टर्स होते हैं। लेकिन अगर आप रूम लेके सिर्फ पढ़ाई करना है आपको, तो आप, आप ऐसे क्यों कर रहे हो कि एग्ज़ाम नहीं आ रहा तो आप पढ़ोगे नहीं? आप क्यों घूमने टहलने पे लगे हो, क्यों फेसबुक चला रहे हो, इंस्टाग्राम चला रहे हो, घूम रहे हो, टहल रहे हो, पढ़ नहीं रहे हो, सिर्फ सो रहे हो? ये सारी चीज़ें नहीं करनी है। नेक्स्ट ईयर आते टाइम नहीं लगेगा, बहुत पास है, बहुत ज़्यादा पास है। अभी 2 महीने बाद जैसे ही मेंस होगा ना, फिर से लोग, अ, मतलब 2025 के लिए कूदने लगेंगे। तो अभी क्या प्लानिंग होनी चाहिए उन सब चीज़ों पे मैं बात करूंगा। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, ट्रस्ट मी, मैंने बहुत सारे लोगों को बताया, बहुत सारे लोग ऐसे ऐसे लोगों को मैं जानता हूँ, मैं जहाँ काम करता हूँ वहाँ भी, मतलब अगर ये चीज़ें आपने फॉलो कर दिया ना, ट्रस्ट मी, आपका prelims आराम से हो जाएगा। मैंने लिख लिख के दिया था, मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा दूंगा कि तुम्हारा प्री हो रहा है, क्योंकि वो ऐसे करते गए, नोट्स बनाते गए, आराम से प्री क्वालिफाई हुआ, इस बारे मेंस लिख रहे हैं। तो आपको कहीं इधर उधर घबराने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे कोई आपको, अ, भभूति नहीं लेना है, यहाँ से जाके वहाँ से जाके ये पैसा उड़ा दिया, वो पैसा उड़ा दिया, ऐसा करना है वैसा करना है, हम परेशान रहते हैं, डरे रहते हैं। सिंपल सा आइडिया मैं आपको बता रहा हूँ, उसको आपको फॉलो करना है। Trust me, you will qualify. अगर आप सीरियस हो, अगर आप पैशनेट हो, आप वो सारी चीज़ें एग्जीक्यूट करते जाओगे, आप क्वालिफाई पक्का करोगे, 100% करोगे, 110% करोगे।
आपको सबसे पहले बेसिक से स्टार्ट करना है। मैं पहले अटेम्प्ट के बाद से मैंने बेसिक फिर से पढ़ा था, सिक्स के एन सी ई आर टी, सेवन के एन सी ई आर टी। आप देखो इस बारी जितने भी सवाल आए हैं उसमें से 60-70% मोस्टली क्वेश्चंस कहाँ से आए हैं, एन सी ई आर टी से आए हैं। तो आपको बेसिक से पढ़ना है, एन सी ई आर टी से स्टार्ट करना है। मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। एन सी ई आर टी जब भी आप पढ़ोगे तो आप इसके नोट्स बनाओगे। नोट्स ऐसा नहीं बनाना है कि आप सब कुछ लिखे जा रहे हो, पैराग्राफ में लिखे जा रहे हो। मैं आपको सैंपल इसी TELEGRAM पे शेयर कर दूंगा, आपको देखना है। Notes making is very very important. मैं आपको बार बार बताता हूँ कि जब आपका एग्जाम का 15 दिन बचता है, चाहे प्री हो या मेंस हो, अगर आपके पास नोट्स नहीं है ना तो आप 30% तो ऐसे ही पीछे चले गए। 30% अगर आपके पास नोट्स है तो आप 30% आगे चले गए हो। नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। आप पढ़ोगे आज पूरी एन सी ई आर टी पढ़ोगे, बुक पढ़ोगे, आपको लगेगा सब कुछ समझ में आ गया। और आता है, मुझे भी आता था, वीडियो देख लिया, अरे सब समझ में आ गया यार, कुछ भूलूंगा नहीं, मुझे पता है। वो ऐसे फील होता है, सबको फील होता है, बट ट्रस्ट मी 20 दिन बाद वो सारी चीज़ें भूल जाती हैं। मैंने ये रियलाइज़ किया। तो मैं बाद में क्या करता था कि जब मैं पढ़ता था, कुछ भी देखता था वीडियो, तो मैं पेन से लिख ज़रूर लेता था, क्योंकि मुझे पता था कि मेरी मेमोरी, मेमोरी का क्या हाल है। वो भूल जाएगा, उस टाइम पे सब समझ में आता है कि कभी भूलेगा नहीं, लेकिन भूल जाता है। अगर नहीं भूलता, थोड़ा बहुत याद रहता तो अनऑर्गेनाइज रहते हैं, और अगर अनऑर्गेनाइज्ड है तो वो बहुत ज़्यादा उसकी क्लैरिटी होती नहीं है। तो इसलिए notes making is very very important. N C E R T से हमें शुरू करना है। मैं आपको टाइम टेबल बताऊंगा कि एन सी ई आर टी कैसे कैसे, कौन सी एन सी ई आर टी कब पढ़ना है, लेकिन एन सी ई आर टी पे ही अभी आपका फोकस होना चाहिए। ऐसे अपने आप को, अ, संजय दत्त मत समझो कि मतलब यार कोई बात नहीं, अभी एन सी ई आर टी क्यों पढ़े, मैंने तो सब पढ़ रखा है, एन सी ई आर टी तो पढ़, कुछ नहीं पढ़ा है आपने, ट्रस्ट मी कुछ नहीं पढ़ा है। आपको लगता है एन सी ई आर टी ऐसे पढ़ के ऐसे निकल गए, वो एन सी ई आर टी हो गई, ऐसा कुछ नहीं है। मैं आप, अभी आपसे पूछूँ नहीं बता पाओगे, नहीं बता पाओगे। तो वो चीज़ें आप ध्यान से रखो कि एन सी ई आर टी पढ़ने का मतलब है कि बहुत बारीक में जो चीज़ें लिखी हुई हैं उसको पढ़ो, वहीं से इन्फॉर्मेशन आता है। I know बहुत सारे लोगों ने अच्छे से पढ़ा होगा, लेकिन बहुत ऐसे होंगे कि सिर्फ पढ़ लेते हैं, बस नाम के लिए कि पढ़ लिया, एन सी ई आर टी ख़त्म हो गई। नोट्स हैं आपके पास, चलो ठीक है नोट्स है, तो आप कितना रिवाइज़ करो, कितने प्रॉपरली आपका नोट्स है, कितना उसमें वैल्यू एडिशन आपने किया है। एन सी ई आर टी के नोट्स आपको बनाने ही बनाने, सबके नहीं, मैं अभी बताऊंगा, सबके नहीं बनाने, लेकिन आपको बनाने हैं। एक सब्जेक्ट को आपको 15 दिन देना है, आपके पास टाइम बहुत है, तो परेशान नहीं होना है। ये सारी चीज़ें अभी जब प्री आएंगी ना तो आपका काम बहुत आसान बनाएंगे और मेंस भी आपका साथ साथ चलता रहेगा, क्योंकि आपके पास कंटेंट हो जाएगा। तो एक सब्जेक्ट उठाओ, उसको आराम से पढ़ो, उसको समझो, समझने के बाद उसके नोट्स बनाओ और उसको बार-बार रिवाइज़ करो। ऐसा नहीं होता कि एक बारी हम पढ़ रहे हैं, पहले पढ़ेंगे, फिर दोबारा फिर से पढ़ने आएंगे, फिर नोट्स बनाएंगे। ऐसा क्यों? अगर आप कोई प्लेट टेक्टोनिक्स मान लो आप पढ़ रहे हो कोई टॉपिक, आपको समझ में आ गया, तुरंत जो समझा उसको लिख लो। अपने ही वर्ड्स में नोट्स बनाते हैं, अपनी लैंग्वेज में बनाते हैं। परफेक्शन की तरफ मत जाओ, मैं बार-बार बोलता हूँ परफेक्शन का यहाँ कोई वो नहीं है, तो परफेक्शन की तरफ नहीं जाना है, बस आपको नोट्स बनाना है। सिंपल चीज़ें करोगे, ऑर्डिनरी के तरीके से करोगे, you will qualify. यहाँ कोई बहुत बड़ा आपको वैसे बनने की ज़रूरत नहीं है कि मतलब दादा टाइप बनना है या कुछ बहुत बढ़िया एक्सेप्शनली कर लेना है, ज़रूरत ही नहीं है यार। इस एग्ज़ाम में बहुत ऑर्डिनरी लोग ऑर्डिनरी तरीके से कंसिस्टेंसी मेंटेन करके ऐसे आराम से कछुए की चाल में क्वालिफाई कर गए और आप भी करोगे। तो बहुत ज़्यादा इधर उधर परेशान नहीं होना है। एक सब्जेक्ट को उठाओ, अच्छे से पढ़ो, उसके नोट्स बनाओ। ऑप्शनल करना ही करना है, आप ऑप्शनल प्री के बाद नहीं कर सकते। एग्ज़ाम निकल गया, आप सोचो ऑप्शनल कंप्लीट करोगे, नहीं कर पाओगे, आपका मेंस पूरा पूरा वेस्ट हो जाएगा जो आप स्ट्रगल कर रहे हो। ऑप्शनल का यही टाइम है, अभी से मतलब दो महीने अच्छे से करो, उसके बाद भी मतलब दिसंबर जनवरी तक आपको ऑप्शनल करते रहना है। ऑप्शनल में आपको क्या करना है कि कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी समझनी है, उसके बाद कॉन्सेप्ट सारे उसमें आने चाहिए, उसके शॉर्ट नोट्स होने चाहिए, सबसे ज़रूरी है, क्योंकि ऑप्शनल की चीज़ें रिपीट होती हैं। और पी वाई क्यूज़ आप अच्छे से कर लो, ब्रेन स्टॉर्म कर लो, या मतलब उसको जितना भी हो सके लिखने की कोशिश करो, तो वो सारी चीज़ें भी आपको करनी है पी वाई क्यूज़ को लेके। तो ऑप्शनल आप इग्नोर नहीं कर सकते, मैं आपको बार बार कहता हूँ। जी एस में कितना भी अच्छा करोगे, रेंज ये होती है थ्री एटी से लेके फोर ट्वेंटी तक, यही रेंज होती है जो सेलेक्टेड ऑफिसर होते हैं जनरली। ऑप्शनल में दो सौ से लेके तीन सौ पचास तक, इवन एक सौ साठ से लेके तीन सौ पचास तक बहुत ज़्यादा रेंज होती है। और ऑप्शनल में बहुत हाई हाई मार्क्स मिलते हैं। जैसे मेरा दो हज़ार बाईस में पेपर वन वन फोर्टी एट था, ऐसा नहीं कि मैं बहुत बढ़िया लिख के आया कि मुझे लगा कि वन फोर्टी ही मिल, फोर्टी एट मिलने चाहिए। दूसरे पेपर मेरे कुछ सेवेंटीज़ में मार्क्स आ गए, ऐसा भी नहीं था कि उतना गंदा लिखा था, इवन वो ज़्यादा अच्छा लिखा था एज़ कम्पेयर टू पेपर वन। तो ऑप्शन में वेरिएशन बहुत आते हैं, आपको एक टाइम के बाद मतलब कुछ भी हो सकता है ऑप्शन में। अभी जैसे मेरा एक दोस्त था, वो टॉपर था उस टाइम उस ऑप्शन का, उसके पेपर वन में वन फिफ्टी थे, पेपर टू में वन फिफ्टी सिक्स। उसका दिन अच्छा था, लिखता भी अच्छा था नो डाउट, लेकिन ये सोचो कि क्या पता आपका वैसे बैठ जाए। तो ऑप्शनल में आपको कितने तक मिल रहे हैं, तीन सौ प्लस तक मिल रहे हैं, वो डायरेक्टली आपको आई ए एस बना देगा। आप इस इक्वेशन को समझो, अनसर्टेनिटी वो हर जगह, अनसर्टेनिटी हमारे फेवर में भी होती है, कभी अगेंस्ट में होती है, फेवर में भी होती है, लेकिन आपको तैयार रखना है। ऑप्शनल आपको बहुत ज़्यादा एज दिलाएगा। बेसिक आपको टिल सितंबर तक ख़त्म कर देना है कि सितंबर जब आपका मेंस ख़त्म हो रहा है तो आपको बेसिक करना ही करना है। ये दो हज़ार पच्चीस वालों के लिए जिनका फर्स्ट अटैम्प्ट है या जिस सिर्फ दो हज़ार पच्चीस की तैयारी करें, जिनका दूसरा तीसरा चौथा जो भी अटैम्प्ट है, सबको ये चीज़ें आपको फॉलो करनी है। अक्टूबर नवंबर में आपको बेसिक एनसी मतलब आंसर राइटिंग करनी है, क्योंकि आपके पास थोड़ा बहुत कंटेंट हो जाएगा। जो आपके नोट्स है उसको आप रिवाइज़ करो, उसको आपको, अ, रेगुलरली रिवाइज़ करना है। और साथ-साथ फिर अक्टूबर नवंबर में आपको थोड़ा बहुत आंसर राइटिंग करनी है, पी वाई क्यूज़ आपको देखना है, थोड़ा बहुत समझो, कुछ तो समझ में आया। मैंने आपको लास्ट सेशन में बताया था कि आंसर राइटिंग कैसे करनी है, वो जाके आप वीडियोज़ देखना, आपको समझ में आ जाएंगी चीज़ें। फिर दिसंबर ऑनवर्ड्स हम अपना शुरुआत करेंगे हीरो हीरा लाल जैसे कि कैसे हमें प्री की तरफ, हाँ, मूव ऑन करना है। और प्री आराम से हो जाएगा, ट्रस्ट मी, मैं बता रहा हूँ इस बारी आपका प्री हो जाएगा, उसके लिए परेशान ना हो यार। प्री उतना टफ नहीं होता निकालना, लोग बस यही होता है ना कि गाइडेंस सही डायरेक्शन में नहीं होती, अंट शंट कुछ भी बढ़ते हैं, कोई कुछ बता दिया, टॉपर ऐसे बता दिया वैसे बता, आपके लिए क्या काम कर रहा है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। बहुत सारे तरीके होते हैं प्री क्वालिफाई करने के और आप आराम से कर लोगे सही डायरेक्शन में, सही तरीके से। हम दिसंबर ऑनवर्ड शुरू करेंगे और बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो प्री की चिंता मत करो, अभी आप कंटेंट डेवलप करता करना मतलब शुरू कर लो जितना भी हो सके। सी सैट करेंगे, prelims करेंगे। तो अभी आपको क्या करना है, आपको यहाँ देखना है।
फिर से बता देता हूँ, टेलीग्राम चैनल है Vikas Thakur UPSC, join that. वहाँ आपको ग्रुप आपको मिल जाएगा, उसी टेलीग्राम ग्रुप में हम लोग अपडेट करते रहेंगे। नाउ ज्योग्राफी सबसे पहले आपको स्टार्ट करना है 20 अगस्त से लेके 5 अगस्त तक। 20 अगस्त से लेके पाँच सॉरी 20 जुलाई से लेके 5 अगस्त तक आपको ज्योग्राफी कंप्लीट करना है। इलेवेंथ ट्वेल्थ की, सिक्स टू ट्वेल्थ लोग बोलते हैं, लेकिन इलेवेंथ ट्वेल्थ अभी आप करो, चार ज्योग्राफी की बुक्स होंगी, वो आपका कंप्लीट करना है पाँच अगस्त तक। ग्रुप रहेगा, ग्रुप में आपको अपडेट करना है, टेलीग्राम लिंक इसी ग्रुप में शेयर कर दूंगा, you can join that. फिर हिस्ट्री सिक्स और सेवन की आपको करनी करनी, डायरेक्ट सवाल यहाँ से आते हैं। पाँच अगस्त से आठ अगस्त तक आपको ये चीज़ें कंप्लीट कर देनी है। फिर हिस्ट्री आप तमिलनाडु पढ़ोगे, तमिलनाडु आप पढ़ोगे, उसको समझोगे, उसके नोट्स बनाते चलोगे, जितना भी हो सके अपने वर्ड्स में अपने नोट्स बनाओ ताकि आप उसको अच्छे से समझ पाओ। कोई परफेक्ट नोट्स नहीं होता, नोट्स बस ये होता है कि हम उसको अच्छे से डिकोड करके समझ पाएँ। तो आठ अगस्त से पंद्रह अगस्त तक आपको तमिलनाडु पढ़नी है, जो इलेवेंथ की होती है, जिसमें एंशियंट और मिडवल होता है। एंशियंट और मिडवल ये आपने कर लिया, आपको एनसीईआरटी वैसे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि काफ़ी अच्छा लिखा होता है। क्रोनोलॉजी वगैरह पे ध्यान देना। सिक्स सेवन करोगे तो ये भी एंशियंट और मिडवल ही है, ये बेसिक है आपका कवर हो जाएगा। फिर मॉडर्न हिस्ट्री में आपको या एनसीईआरटी करो, स्पेक्ट्रम करो, जो भी आपको करना है, but I would say NCERT कर लो। स्पेक्ट्रम तो हम आगे भी पढ़ेंगे, एनसीईआरटी आप ख़त्म कर लो पंद्रह से पच्चीस अगस्त तक, या जो भी आप पढ़ते हो। मॉडर्न हिस्ट्री आपका कवर हो जाना चाहिए। कवर होने का मतलब नोट्स है यहाँ पे, कवर होने का मतलब सिर्फ पढ़ना नहीं है, नोट्स बनाना है। ये टाइम आपका नोट्स बनाने वाला है, बाद में नोट्स नहीं बनते हैं, बूंद बूंद से घड़ा भरता है, इसको समझ के रखो। तो यहाँ पे आपको नोट्स बनाना है। फिर इकोनॉमिक्स आपको शुरू करना है पच्चीस अगस्त से दस सितंबर तक। इकोनॉमिक्स में आपको मैक्रो वाली एनसीईआरटी पढ़नी है सबसे पहले, फिर उड़ान जो आती है मैगजीन ONLY IAS की, वो आपको पढ़ना है। और एक चीज़ ध्यान रखना कि जो भी चीज़ें आपको एनसीईआरटी में नहीं समझ में आ रही, you can ask in the group, जो अपना डेडिकेटेड टेलीग्राम ग्रुप होगा। दूसरी चीज़ आप क्या कर सकते हो कि आप वीडियोस देख सकते हो, जैसे ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी आप पूरा यूट्यूब से पढ़ सकते हो, तो ज्योग्राफी के लिए परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं है। तो उसको पूरा यूट्यूब से कवर करो और डेली आपको टारगेट बना के पढ़ना ही पढ़ना है। टाइम टेबल आप बनाओ कि आपको क्या करना है, सुबह उठो, सुबह क्या करना है, न्यूज़पेपर कब पढ़ना है, रिवाइज़ कब करना है, सेल्फ स्टडी में कितना फोकस करना है। आप ऐसा नहीं कि हमेशा हंड्रेड परसेंट टारगेट अचीव करोगे, लेकिन अगर आप सेवेंटी परसेंट भी कर रहे हो ना, तो वो अपने आप में अचीवमेंट होता है। डिसिप्लिन बना के पढ़ाई करना है, नोट्स बनाते चलो, जो भी आप पढ़ रहे हो नोट्स बनाओ, आराम से आप क्वालिफाई करोगे। ट्रस्ट मी, prelims आपका आराम से निकलेगा, मेंस भी निकल जाएगा अगर आपने नोट्स अच्छे से बना रखे हैं। जैसे ये जितने भी पाँच सौ अट्ठारह लोग हैं, और भी लोग इसमें अभी ऐड हो रहे हैं, मैं देख नहीं पाया मैसेजेस, थोड़ा बिजी था। तो जितने भी है पाँच सौ पचास जितने भी हो जाएँ, बहुत सारे लोगों के पास नोट्स नहीं है, मैं इनको नोट्स प्रोवाइड कर रहा हूँ क्योंकि नोट्स इन्होंने बनाए नहीं। अब सोचो जिसके पास नोट्स है पहले से वो एज पे रहेगा, डेफिनेटली रहेगा। तो यही चीज़ आपको समझना है। प्री क्वालिफाई करना एक, एक स्टेज है बस, उसके आगे के लिए आपको ऑलरेडी प्रिपेयर होना है। प्री तो आपका आज नहीं तो कल हो जाएगा, कल नहीं तो परसों हो जाएगा, हो जाता है यार प्री, अगर आप पैशनेट हो प्री हो ही जाएगा, लेकिन मेंस नहीं होता अगर आप सही से पढ़ोगे नहीं। तो ये बहुत ज़रूरी है। अगर आपको ऐसा लगता है कि मेंस मेरा तैयार है तो आप टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करो, देखो आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, अभ्यास ज्वाइन कर लेना, या कहीं, अ, आप पी वाई क्यूज़ लगा के देख लो कैसे आपके फीडबैक्स आ रहे हैं। नोट्स बनाओ, बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि नोट्स आप उसके बनाओ, उसको अच्छे से करो और थोड़ा सा हाइबरनेशन से बाहर आओ, अ, थोड़ा सा सीरियस हो जाओ कि निकालना ही निकालना है, एज ए ब्रदर मैं बता रहा हूँ, और आप आराम से कर लोगे। अप्स डाउन होते रहते हैं और टाइम निकल गया अभी, इसीलिए मैंने थोड़े वीडियोस नहीं बनाए क्योंकि परेशान रहोगे। वो टाइम हील्स एवरीथिंग, मैं बार बार बोलता हूँ, समय के साथ वो सारी चीज़ें भी भूल गए होगे आप लोग, थोड़ा बहुत उस चीज़ जो पेन आता है वो सब निकल गया होगा। अ, हो जाता है टाइम के साथ, क्योंकि लाइफ बहुत बड़ी होती है, मूव ऑन कर जाते हैं, अपना बेहतर देखते हैं भविष्य की ओर कि और कितना बेहतर बना सकते हैं। तो जो होता है अच्छे के लिए होता है, ऐसे कभी परेशान मत होना। हो सकता है, अ, आपकी, अ, चीज़ें नहीं हुई आपके अनुकूल, हो सकता है इससे बेहतर कुछ होने वाली है, और हमेशा होप बना के रखना है। तो नेक्स्ट अटेम्प्ट के लिए तैयारी शुरू कर दो, start with this group join करो, यहाँ आपको लिंक मैं शेयर कर दूंगा, और उस ग्रुप को ज्वाइन करने के बाद डेडिकेटेड रहो, कोई इशू होगा आप मेरे से बताइएगा, मैं उसको डील करूँगा, हम लोग बात कर लेंगे, डिस्कशन कर लेंगे। फालतू लोगों को अलाउड नहीं है कि वहाँ आप जाके कुछ भी बकरबाजी कर रहे हो, बकरबाजी के लिए नहीं है, सिर्फ पढ़ाई के लिए है। आप आराम से पढ़ोगे, मॉनिटर करूँगा, जो अच्छा करेगा उसके लिए कुछ और, अ, स्पेशल काम करेंगे, स्पेशल चीज़ें करेंगे। जिससे जो मेंस ग्रुप है उसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट है, तो अच्छा लगता है देख के यार, और अंदर से ऐसे फील भी आ जाता है कि यार मतलब ये क्वालिफाई कर जाएंगे, और करते हैं। मैं लास्ट ईयर भी देखता था, बहुत सारे लोगों को मैंने ऐसे प्रेडिक्ट कर दिया था, अ, दोस्त यार से बताता भी था कि ये ये कर लेंगे, ये कर लेंगे, और उन्होंने किया, तो पता चल जाता है। तो आप अगर ऐसे ब्लेम करते हो अपने आप को कि मैं ऐसा नहीं हूँ, तो शायद आपको सबसे पहले अपनी कमियाँ देखनी चाहिए कि आप ऐसी कौन सी चीज़ है जो नहीं करनी चाहिए आप कर रहे हो। बहुत ज़रूरी होता है कि अपने आप से ऑनेस्ट रहो। अच्छी अच्छी चिपड़ी चुपड़ी बातें करना वो सब अच्छी चीज़ नहीं है। वो शायद आप मुझे अच्छा बोल दोगे थोड़े टाइम के लिए, लेकिन लॉन्ग टर्म में वो आपको हर्ट करेगा। तो it's very important कि आप अपनी रियलिटी समझो कि ऐसी कौन सी चीज़ है जो नहीं करना चाहिए। अगर आप सब कुछ अच्छा कर रहे हो तो हाँ होता है हार्ड लक हो जाते हैं कभी कभार, बट ट्रस्ट मी आप बहुत ज़्यादा दिन तक बैड लक का शिकार नहीं रहोगे, आपको सक्सेस मिलेगी मिलेगी। सक्सेस सिर्फ एक बार ही चाहिए होता है और वो मिल जाती है। तो इन सब चीज़ों से परेशान मत होना, join this group and, uh, let's start. हम 20 तारीख से शुरू करने जा रहे हैं और अच्छे से पढ़ेंगे, सारी चीज़ें करेंगे, टच में रहेंगे। कोई इशू होगा let me know, we will discuss, we will sort out. Pre के लिए टेंशन नहीं लेना है, सी सैट के लिए टेंशन नहीं लेना है। अभी टेंशन इसका लेना है कि आपको नोट्स बनाते रहना है, नोट्स बनाया है तो उसको अपडेट करते रहना है।
छोटे-छोटे हम वीडियोस बनाते रहेंगे टाइम टू टाइम, जल्दी जल्दी एक एक पॉइंट पे हम आराम से डिटेल में बातें करेंगे। कोई इशू होगा ग्रुप में आपका सॉर्ट आउट हो जाएगा, आप टैग कर सकते हो मुझे, मुझसे बातें कर सकते हो और हम वहीं पे सॉर्ट आउट कर लेंगे। सब कुछ फ्री है, फिर से बता दूं, ऐसे लोड नहीं लेना है उसमें। और, अ, बाकी आप लोग बताइए कि अभी क्या चल रहा है, कैसे क्या चीज़ें हैं। और जिसने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब that, आप लोग करते नहीं हो, देख के वीडियो चले जाते हो तो पता ही नहीं चलता। और, अ, क्या चल रहा है, कैसे क्या चीज़ें हैं, तो थोड़ा WAY FORWARD बताइए, क्या क्या इश्यूज़ हैं, क्या क्या किया जा सकता है फ्यूचर में। आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए और हम उसी हिसाब से काम करते रहेंगे। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वेरी सून। तब तक के लिए शुभ रात्रि, take care, have a good day.